दोस्तों, आज हम एक रिचार्जेबल टॉर्च को रिपेयर करने वाले हैं। ये रिचार्जेबल टॉर्च का एक प्रॉब्लम आ गया है। यहाँ पर जो आप स्विच देख रहे हैं ना, ये टूट के अलग हो चुका है, ये देख सकते हैं। अब यहाँ पर हमें करना क्या है, इसमें स्विच को रिप्लेस करना है। इसमें स्विच कौन सा लगेगा, इसका साइज़ कैसा है, चलिए आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, यहाँ पर इस साइज़ का ये स्विच है। अब इसमें नॉर्मली स्विच नहीं लगाना है, टू वे स्विच का यहाँ पर ऑप्शन है, क्योंकि ये यहाँ पर जो टॉर्च है ना, यहाँ पर दो लाइट है, एक यहाँ पर फ्रंट वाली है, एक पैनल वाली है। यानी कि अब इसमें हम किस तरीके से इसको रिप्लेस करेंगे या फिर इसकी जगह पर कौन सा डालेंगे, इस वीडियो आपको सीखने के लिए मिलेगा। अगर ये मेरे पास रहेगा तो मैं इसको रिप्लेस कर दूंगा, नहीं होगा तो फिर एक जुगाड़ तरकीब लगाऊंगा। चलिए आपको बताता हूँ इसको कैसे करना है। फ़िलहाल मैंने इसको उखाड़ के अलग कर लिया है। अब यहाँ पर मैंने ढूंढा तो एक स्विच मुझे मिला नहीं। अब मुझे करना क्या है, यहाँ पर दूसरे स्विच को डालना है। सबसे पहले इसके पॉइंट को आपको समझा देता हूँ। देखिए यहाँ पर तीन पॉइंट है, बीच का और इस साइड का, बीच का और लेफ़्ट का। इस दूसरी टॉर्च को ऑन करने के लिए यहाँ पर जो पैनल वाली है इसको ऑन करने के लिए है, और बीच का और राइट का, अभी तो लेफ़्ट का मैं जोड़ रहा हूँ। अब बीच का और राइट का जो है वो फ्रंट टॉर्च को ऑन करने के लिए है, ये वाली, ठीक है। ये वाली आपको फिर से दिखाऊं, इस टॉर्च को ऑन करने के लिए बीच का और राइट साइड का, बीच का लेफ्ट का इस साइड, बीच का राइट का उस साइड। अब यहाँ पर बीच का जो कॉमन है उस कॉमन को हम दोनों स्विच पे दे देंगे, बाकी उसके लिए अलग अलग स्विच में लगाऊंगा। आपको मैं सबसे पहले दिखाऊं किन किन स्विच का इस्तेमाल करने वाला हूं। इसको तो मैंने ढूंढा मिला नहीं। अब यहाँ पर दो स्विच मैं लगाने वाला हूँ इस तरीके से, एक पुश वाला जो फ्रंट की लाइट को ऑन करने के लिए, एक ऑन ऑफ वाला switch S P S T switch जो पैनल वाली लाइट को ऑन ऑफ करने के लिए, क्योंकि पैनल वाली हमेशा कभी कभी ऑन ऑफ करना चाहे तो वो भी ऑन कर सकते हैं परमानेंटली। इसके लिए इस स्विच का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ। इधर पर इसी साइज़ का मुझे खांचा काटना होगा, तो चलिए मैं जल्दी से कट करके आपको दिखा देता हूँ इसको फिट करके। चलिए इसका खांचा कट चुका है, आप देख सकते हैं इस साइज़ का मैंने खांचा काट लिया है। छोटे साइज़ का S P S T switch है, बड़े साइज़ का होता तो यहाँ पर लगना थोड़ा सा पॉसिबल नहीं था, छोटे साइज़ का था, यहाँ पर मैंने लगा लिया है। अब यहाँ पर हमारा नेक्स्ट स्टेप है इसको फिट करने का है। तो यहाँ पर इस पीसीबी को मैं बैठा देता हूँ। उससे पहले यहाँ पर वायरिंग कर लूँगा। वायरिंग करना ज़रूरी है क्योंकि वायरिंग करेंगे तभी तो यहाँ पर स्विच तक हम पहुँचा पाएंगे। एक लेफ़्ट को और एक कॉमन को मैं एक स्विच में डाल दूँगा और राइट को और कॉमन को दूसरे स्विच में डाल दूँगा। अभी आपको समझ में नहीं आ रहा होगा, चलिए आपको दिखा, पहले इसके मैं सोल्डरिंग वगैरह करके इसके कनेक्शन कर लेता हूँ। चलिए सोल्डरिंग हो चुका है। अब यहाँ पर इसको और साइड वाले को, बीच वाले में भी मैंने कनेक्शन नहीं करा है, लेफ्ट और राइट में ही सिर्फ कनेक्शन करा है। जो बीच का कॉमन है वो दोनों स्विच पे जाएगा, पहले एक एक जो लेफ्ट राइट का है वो एक एक स्विच पे जाएगा और कॉमन का जो होगा वो दोनों स्विच पे जाने वाला है। चलिए इसको फिक्स कर लेते हैं, उसके बाद मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता दूँ इसके कनेक्शन कैसे होने। आपको बिल्कुल भी घबराने की या फिर टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। हमारे वीडियोज़ जो भी होते हैं बहुत ही नॉलेजफुल होते हैं। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा तो लाइक कर देना, चाहे तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारी जानकारी आपके लिए हमेशा अपलोड करता रहता हूँ और अपलोड होती रहेंगी।
तो यहाँ पर इस तरीके से इसके मैं पहले इसको सही से लगा लेता हूँ। वायर कहीं भी फंसना नहीं चाहिए। अगर कभी भी आप कोई भी पैकिंग वगैरह करते हैं तो इसकी वायर अच्छी तरीके से आपने फिट करनी है। हुआ क्या, जब हम इसको कनेक्ट करेंगे तो वायर कटने की संभावना रहती है, इसलिए ये चीज़ें आपने हमेशा ध्यान रखनी है। अब बात करते हैं स्विच की, तो यहाँ पर इसको मैं पहले इस तरीके से कनेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर मैंने S P S T switch के कनेक्शन कर लिए हैं। एक कॉमन वाला इसके पॉइंट में दे दिया है और दूसरा जो रेड वाला छोड़ा हुआ है वो दूसरे पॉइंट में अभी कनेक्ट थोड़ी देर में कर लूँगा। यहाँ पर ये थोड़ा सा खुला लग रहा है, मुझे थोड़ा सा और इसमें <laughs> मॉडिफिकेशन करना होगा, वायर कहीं टच ना हो, इस बात का हमने याद रखना है। चलिए इस रेड वायर को हम S P S T switch के दूसरे पॉइंट में भी कनेक्ट कर लेंगे। अब उससे पहले इस वाले स्विच का भी हम थोड़ा सा जगह वगैरह बना दें। देखिए देखने में अगर भद्दा लग रहा है तो आप इसमें नया स्विच डाल सकते हैं, लेकिन ये मेरी खुद की टॉर्च है तो यहाँ पर मैं इस तरीके से मॉडिफिकेशन कर रहा हूँ। मैं इसमें टूट चुका था तो इसलिए इन बटन का यूज़ करके मैं यहाँ पर बना रहा हूँ। आप चाहे तो इस जुगाड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि आप यही करें, लेकिन एक गाइड करने का मेरा पर्पस है तो मैं उसी हिसाब से बना रहा हूँ। तो यहाँ पर दोनों स्विच को मैंने देखिए फ़िलहाल कनेक्ट तो कर ही लिया है। S P S T switch उसको ऑन कर रहा है और रेड वाला इसको ऑन कर रहा है। देखिए अब थोड़ा सा मैं ध्यान से आपको दिखाना चाहूँगा कि वायरिंग कैसे करी है, ध्यान से देखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है आप लोगों के लिए। देखिए यहाँ पर जो ये पॉइंट है, देखिए तीन पॉइंट थे, एक कॉमन, एक लेफ्ट एंड एक राइट। देखिए ध्यान से आप देखिए, फिर आपको दिखाता हूँ। ये देखिए जो बटन से दो वायर निकली है, एक बीच में कॉमन पे गई है, ये देखिए एक राइट पे गई है ये वाली रेड वाली, और एक कॉमन वाली गई है बटन पे। बाकी वही कॉमन आपकी दूसरे स्विच तक भी गई है जो इसको ऑन कर रहा है, देखिए इन दोनों। और बाकी देखिए ये वाइट वाली इस स्विच तक गई है और कॉमन जो है दोनों तक गई हुई है। कॉमन एक ब्लैक और जो वाइट देख रहे हैं ग्रे, ब्लैक और ग्रे, ये ग्रे और ब्लैक ये दोनों स्विच तक गई है कॉमन। बीच की कॉमन है, लेफ्ट राइट की एक एक स्विच में चली गई है। इस तरीके से इसके कनेक्शन मैंने कर लिए हैं। अब चलिए यहाँ पर इसकी पैकिंग स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले यहाँ पर आप देख लीजिए कोई भी बटन वगैरह बॉडी पे ना लग रहा है और बाकी जो हमने काम करा था ये बिल्कुल एक्यूरेट वर्क कर रहा है, ये सब देख लीजिए। दोनों बटन प्रॉपरली यहाँ पर वर्क कर रहे हैं और यहाँ पर इसकी पैकिंग में स्टार्ट कर लेता हूँ। कोई वायर नीचे ना लगे, ये चीज़ आप हमेशा ध्यान रखिएगा। अगर वायर गलती से नीचे लग जाती है तो कटने की संभावना रहती है, इसलिए इधर उधर वायर को अच्छी तरीके से मोड़ के और इस तरीके से पैक कर लीजिए। तो यहाँ पर इसकी पैकिंग फाइनली हो चुकी है। अब यहाँ पर एक समस्या है, स्विच अंदर तक तो नहीं गया, थोड़ा सा हल्का बाहर निकला हुआ है, वहाँ पर मैं ग्लू वगैरह डाल के इसको फिक्स कर लूँगा और परमानेंटली ये टाइट हो जाएगा, फिर कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। और यहाँ पर देखिए तीन स्क्रू वगैरह मैं लगा लूँगा, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। चलिए ये देखिए इस बटन के द्वारा हम फ्रंट टॉर्च को ऑन करेंगे, इसके द्वारा इसको ऑन करेंगे। देखिए बहुत ही मस्त तरीके से मैंने इस जुगाड़ को बनाया है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर जरूर करना। हो सकता है आपको वीडियो में हंड्रेड परसेंट समझ में ना आया हो, जितना भी आया हो मैंने दिल से।